एक इश्क है इस दुनिया का, वो इश्क थोड़ी है एक इश्क है जिसमें आप कुछ पाना चाहते हो एक इश्क है जिसमें आप मिट जाना चाहते हो वो इश्क है यहाँ आप मिट जाना चाहते हो तू रहे, मैं मिट जाओ यह इश्क है तो जब हमारी चाहते कम हो जाती है कि ऐसा ही होना चाहिए क्योंकि हमारे चाहने या ना चाहने से कुछ होता थोड़ी है सामने वाला जो बंदा है उसने वो ही करना है जो उसको करना है हमारे चाहने या ना चाहने से क्या फर्ख पड़ता है जैसे जैसे acceptance बढ़ती है जैसे जैसे हमारी intelligence बढ़ती है वैसे-वैसे गूशा गामाने लग जाता है हमें समझ आने लग जाता है दो तरह की चीजे हैं हमारी लाइन नआ YouTube से एक हैं जिसके लेएं कुछ कर सकते हैं तो वहां हम एक्ट करते हैं, दूसरा हमें पता है कि यहां पर हम कुछ नहीं कर सकते हैं, उसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, इससे क्या होता है, यू डवलप सम्कार्ड फेथ विदिन, और फेथ खोकला नहीं है, दुनिया की नजर में फेथ का मतलब क्या है, रिलीजिन का मत होगा जिसकी नहीं है उसके घर में डेध होगी उसके घर में फाइनिशल प्राब्लम्स होगी ऐसा है वह वागवान अ प्रेट का मतलब क्या है अब चाहे कुछ रहे या मिटे हां चाहे कुछ अच्छा हो या बुरा हो पैसा आए या जाए है भूख है लेकिन खाना मिले या ना मिले, मैं काम कर रहा हूं अपनी तरफ से पूरा अपना एफर्ट लगा करके, उसका रिजल्ट मुझे अच्छा मिले या बुरा मिले, क्या फर्पड़ता है, तू तो मेरे साथ है ना, तू जो कर रहा हूं सब सही है, सब मन्जूर है, जो तेरी मर्जी, वही मेरी मर्जी है, हट गए बीच में से, इस इस कॉल पड़ता है, जब हम एक तम साफ हो जाते हैं, और एक तम साफ रहे हैं, जैवन रहे हैं, लेकिन ऐसा हो कि आप आज के वर्ट में करेंगे, तो हमारत स्पिरिच्वालिटी का मतलब यह नहीं कि आप बेवकूफ हो जाओ, कि कोई भी आए और आ करके, आपके साथ कुछ भी करके चला जाए, और आप काओ कि मैं बहुत स्पिरिच्वाल हूँ, तो हमारत स्पिरिच्वालिटी, स्पिरिच्वालिटी मतलब, राइट एक्शन, स्पॉन्टेनियसली, कि जिस सिचुएशन में जो करना चाहिए, जो आपको ठीक लग रहा है, वो आप कर रहे हो, अपनी पूरी इमानदारी से कर रहे हो, लेकिन उसके बाद भी जो हो रहा है, वो मेरी पकड़ पे बाहर है, इसको समझ पाना, इस स्पिरिच्वालिटी, सम आपको बड़ी प्यास लगी है, मैं आपी की सर्विस में हूँ, आपी का इंतजार कर रहाता मैं, ऐसा नहीं है भगवान, भगवान क्या कहता है, जो करना है करो, शक्ति चाहिए मुझ से लो, अगर कोई गलती हो भी जाए तब ही डरना मत, मैं हूँ तुमारे साथ में, That is becoming fearless, becoming intelligent, जो काम कर रहा हूँ, उससे related 1000 बुक्स पढ़ूँगा, पढ़ करके उस काम को धंग से करूँगा, जो पैसा आएगा उस पैसे को शेर करूँगा कोई दुनिया के साथ में, कबजा नहीं करूँगा उस पे, this is spirituality, अब थोड़ा जल्दी आड़ी आगे बढ़ते है Sixth Point है, Better Understanding in Relationships, ऐसा भी हुआ है किसी के साथ में, मतलब धीरे धीरे हम सामने वाले को समझ पाएंगे, हम अपने आपको उनकी जगे पर रख करके देख पाएंगे, हम समझ पाएंगे कि जिस चीज को ले करके मैं इतना परिशान हो रही हूँ उस आदमी से, अगर मैं उसकी जगे पर होती, exact उसी situation में, तो मैं भी exact वही करती जो उसने किया, exact, इतना सभी अलग नहीं, जिस दिन ये समझ हमारे अंदर डेवलाप हो गई, उस दिन हम as it is accept कर लेंगे, बिना किसी को कुछ बदले, और जिस दिन हमने as it is सामने वाले परसन को पूरी तरह से accept कर लिया, हो बदल जाएगा, attachments कम हो रहे है, decrease in attachment, ऐसा हो रहा है आप लोगो साथ में, किन चीजों से attachment कम हो रहे है, खाने से कम हो रहे है, क्या बात है, कहां खड़ी आपकी कार मैं ले जाओंगा, increase in compassion and love, अब यह बड़े भारी words है, हो रहा है, किसी के साथ में ऐसा, क्या हो रहा है, what is love? कोई बताएगा, what is love? हालाथ थोड़ीलाइब पूरी तरह से एक तो क्या यहां मां को प्यार करना पड़े अपने बच्चे असे नहीं ना मां को बच्चे के बाप प्यार करना पड़े प्रभा स्थ हतेugen गए अरिप तो प्यार वर्ड भी वहाँ पर जाकर के छोटा हो जागा लव इस जस्ट वर्ड एक्चल में प्यार गार कुछ नहीं है सिर्फ वन्नेस है जहां आप उस वन्नेस में गड़ते चले गए जहां आपको समझ आता चला गया अरे यही है जो मेरे अंदर है यही है जो आपके अंदर है यही है जो सबके अंदर है हर जानवर के अंदर हर इंसान के अंदर क्या है यही है और यह क्या है यह मैं ही हूँ तो क्या लग रहे गया अब यह भी सुनो कि क्या है एक है फीलिंग के स्थर पे लव feeling के इस तरफे क्या मुझे लगता है कि हम सब के अंदर एक ही हैं हम सब एक ही हैं यह क्या है feeling है यह feeling में क्या है बड़ी मिलावट है भईया हम सब हिंदुस्तानी है तो हम सब एक ही है वो पकिस्तानी है तो हम एक ही है और यह दोनों अलग-अलग है आपस में लड़ रहे हैं यह कैसा प्यार है नकली प्यार है वह बड़ें हैं तो उसके साथ मैं एक हूं जो मेरा नहीं है उसके साथ मैं अलग-अलग हूं भर मेंजिए सबके अंदर के अंदर ऑगवान है जो हम सब के अंदर है क्या है क्या कोई खयाल है क्या रियालिटी है अरे यह साउंड औफ साइलेंस कहो इसको धुन कहो इसको भगवान कहो जब भी मैं वर्ड यूज करू ना भगवान आत्मा परमात्मा समझ जो मैं साउंड की ही बात कर रहा हूं I'll put it simple जब भी मैं किसी की तारीफ कर रहा हूं इस साउंड की ही कर रहा हूं सिर्फ ये है जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि ये हम सब में है बाकी बताओ ऐसा क्या है जो आप कह सकते हो कि हम सब में है शकले अलग अलग है बॉड़ी अलग अलग है कोई मेल है कोई फीमेल है बाल है thoughts अलग अलग है feelings अलग अलग है relationships अलग अलग है सब कुछ अलग अलग है हर स्तर पर हम अलग हैं सिर्फ यह एक ऐसी जगह है जहां पर हम सब एक है जब इस बात को हम गहराई तक अंदर गड़ती चली जाती है जब हम किसी इंसान को नहीं देख रहे होते हैं कि अगर मैं आपको देख रहा हूँ तो मैं आपको नहीं देख रहा हूँ आपकी फॉर्म को नहीं देख रहा है आपके अंदर उसको देख रहा हूँ जो मेरे अंदर भी है इसको मैं भी देख सकता हूं हापके अंधर है यह साओं है ना मैं सुन सकता हूँ ना इसको मैं यह सुन सकता हूँ ना आफकी दिल में क्या है यह देख स靠ा कि आपकी माइन में क्या हяг ना पकी फॉट्स को नहीं देख सकता ़ी विख लेख सकता हो इन सबकतो दिल है हॉट पता है है हाठ फिजिकल हाथ की बात नहीं हो रही हाँمة हट मतलब दुझे के यह पूरी दुनिया है यह आप हो यह मैं हूँ इसको center क्या है That is hard वो धागा जिसने हम सब को जोड रखा है उस धागे को निकालतो तो कुछ भी नहीं है वो धागा है तो सब कुछ है तो मैं यह देख सकता हूँ कि आपके दिल में क्या है आपके दिल में वो ही है जो मेरे दिल में है और जो दिल में है वो ही important है क्योंकि वो ही रहता है आगी सब मिट जाता है आगी सब मिट जाता है कुछ नहीं रहेगा ना यह bodies रहेंगे ना यह thoughts रहेंगे ना feeling, memory, सब मिट जाएगा यह रहेगा और जब यह रहेगा तो यहाँ पर ना हम कभी अलग थे ना अलग हैं ना कभी अलग होगे ना अलग हो सकते हैं चाह करें हम सोच सकते हैं कि हम एक दूसरे से अलग अलग हैं लेकिन अलग हो नहीं सकते हैं इस तरप है यहाँ दिल में एक बात थोड़ी सी अलग है तूसरे दीप है टच करूँ इस वांट है हमारी लाइफ की प्रॉब्लम्स की सारी की सारी जड़ पता है क्या है यह मानों कि एक ऐसा समुद्र है जिसका ना कोई शुरुवात है ना कोई अंध है इस साउंड का क्या कोई बिगनिंग है जहां आप कह सकते हो कि यह यहां से शुरू होती है क्या कोई आंध है नहीं है तो मानों कि एक पानी है तूर दूर तक सिर्फ पानी ही पानी है इसको पानी भी बोला गया है क्योंकि यह पानी के जैसा है हमेशा बहता रहता है लेगन कहीं से आता जाता नहीं है क्योंकि ये हर जगे है इस पानी में लहरे बनती है और मिटती है लहरे क्या है हमारी बोडी? समयनी की कोशिश करना है बहुत सिंपल है वैसे लेकिन थोड़ा सा दीप है लहर को ये जानने के लिए कि मैं ही पानी हूँ क्या करना पड़ेगा और ये लाइस कैसे होगा अभी वो लहर अपनी इस body के थुरू यानि लहर के थुरू और लहरों को देख रही है उसका पूरा ध्यान और लहरों की तरफ है इस पूरी दुनिया की तरफ है तो अब क्या करना है कोई ऐसी लहर है कहीं पर जो जानती है कि मैं ही पानी हूँ वो आई आपके पास में आ करके उसने बोला आपको कि कुछ सेकिंड्स के लिए अपना ध्यान जो और लहरों की तरफ है बाद में लगाए रखना, आपकी मजबूरी आप क्या करोगे काम तो करना ही है, जोब तो करना ही है, बिसनस तो करना ही है फिर लहरों मोलज नहीं है कुछ देर के लिए एक सेकिंड के लिए सिर्फ पलट करके देखो अंदर क्या है जैसे ही लहर ने बाहर देखा तो सिर्फ लहरे हैं बड़ी लहर, छोटी लहर, प्राब्लम्स, ये, वो, अटरम्स, फॉट्स, फीलिंग्स, इमोशन्स, लोग आपस में लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, कट रहे हैं, अलग हो रहे हैं, पूरा का पूरा कुरुक्षेत्र है, युद्ध है, है कि नहीं, ये दुनिया, एक्जिस्टे के लिए, लहर ने, अंदर पलट करके देखा, किसी की कहने ने, और जब अंदर देखा, महाँ कोई लहर नहीं है, सिर्फ पानी है, और जहां ये बात, आपको मेरी गहराई से समझ आ गई, तो आपको ये भी समझ आ जाएगा, कि इस लहर के होने या ना होने से, पानी को तो मुक्ति का मतलब यह नहीं है कि लहर को मारना, मुक्ति का मतलब है यह जानना, कि ना लहर है, ना और लहरे हैं, दिख रही हैं, दिख रही हैं, लेकिन है सब कुछ पानी, लहरे आती हैं, चली जाती हैं, लेकिन पानी वहीं का वहीं रहता है